नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मिशिन वी कमपनी जिसमें हम आपके लिए लाते रहते हैं नए नए बिजनेस आइडियाज तो दोस्तो आज का जो बिजनेस आइडिया है ये बहुत ही यूनीक और प्रॉफिटेबल बिजनेस आइडिया है काफी कम लोगों ने इसको लगाया हुआ है और जिन्नों ने लगाया है वो अच्छा मनाफ़ा कमा रहे हैं तो ये बिजनेस आप अपने घर से भी कम इन्वेस बीनी चाहिए और अगर आप इसमें इंवेस्टमेंट लगाना भी चाहते हैं तो वो आपका पैसा जल्द ही आपको रिटर्न हो जाएगा क्योंकि इसमें मुनाफ़ा ही इतना जादा है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यह बिजनस कैसे शुरू होता है क्या-क्य इनमें इन्वेस्टमेंट लगता है क्या इसमें आपके लाइसेंस वगरा लगते हैं अगर लगते भी हैं तो कौन अगर नहीं लगते तो क्यों नहीं लगते तो सारा हम आपको इसके बारे में बताएंगे तो वीडियो को लास तक जुरूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिएगे रेड कलर के बटन को आप सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि नए नए बिजनेस आइडियास आपके पास हम बेज सकें तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं धन्नेवाद जो हमारा बिजनेस आइडिया है वो है नोटबुक्स रिजिस्टर मैनुफेक्चरिंग बिजनेस के बारे में आपने देखा होगा मार्केट में नोटबुक्स डायरिस रिजिस्टर ऐसे की काफी आपको मार्केट में मिल जाएंगी आज जो हमारा बिजनेस आइडिया हम देखेंगे ये है नोटबुक्स बनाने के बिजनेस के बारे में तो सबसे पहले जानेंगे कि इसका रौ मटेल क्या है क्या इसमें आपका चीजे लगती है बनाने के लिए क्या लेबर लगती है और इसमें क्या इन्वेस्टमेंट है तो सबसे पहले जैसे आप नोटबुक देख रहे हो इसमें सबसे पहले आपका लगता है टाइटल फ्रंट पेज जो है आपका ये आपका टाइटल है उसके अंदर आते हैं आपका ये पेपर है ये दो मटेरल होते हैं एक इंडेक्स पेपर और एक आपका जिसपे आप राइट करते हो तो ये दो पेपर आपका यूज होते है अंदर वाली साइट और फ्रंट पे आपका यूज होता है टाइटल जो index है यह आपका optional है यह आप लगा भी सकते हो नई भी लगा सकते है यह आप पे है mainly इसमें जो हम raw material count करते हैं एक तो front title जिसमें आपका नाम सारा कुछ लिखा होता है और second thing इसमें आता है अंदर वाला paper जिसमें आपका अंदर आप कुछ भी लिखते हो तो यह इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप देखोगे कि इदर पिन लगा हुआ है इन दोनों को आपस में जोड़के सबसे पहले stitching होता है stitching के बाद आपका back square होता है इसको पीछे से square करने का उसके बाद end में cutting होता है तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि raw material इसका किस type में आता है किस shape में आता है और इससे आप कैसे notebook बनाते है तो दोस्तों यह देखा जो आपको मैंने अभी copy दिखाया था यह उसी का यह paper है यह आप देख सकते हो यह चार copy का paper होता है एक, दो, तीन और चार इसको cut करके पहले आपने दो हिससे में divide करना इसको center से cut करते हैं इदर से यह आपका दो हिससे में divide हो गया तो दो हिससे में divide होने के बाद फिर आपका आगे का process शुरू होता है ऐसे ही आपका title page आता है जो title page आप देख सकते हो यह भी आपका essay का ही आता है इसमें भी आप दो हिससे में divide करके इसको तो फिर आपका इसको end में fold करके ऐसे इसको अंदर से ऐसे fold करके आपका इदर से stitch होता है दोनों चीज stitch होने के बाद आपका इदर से waste paper cut होता है waste paper cut होने के बाद आपका center से cut होके दो notebook त्यार होता है तो basically आपको roughly process बता जिए कि ऐसे notebook त्यार होता है तो इसमें सबसे पहले आप देख सकते हैं जैसे हमारे पास कई sample त्यार है जैसे ये notebook है सबसे पहले paper और title जो है ये paper और बार वाला title है इसको center में pin लगा हुआ center में pin लगा है ये सारा आप देख सकते हो pin लगने के बाद इसको fold करके यहां से पूरा back square होगा अब ये दो notebook है इनको यहां से waste paper cutting होगा उपर नीचे side से यहां से cut होगा तो आपकी दो notebook त्यार होगी तो ये है इसका manufacturing process notebook त्यार करने के लिए अब हम जानते हैं इसमें क्या-क्या machine भी required होता है सबसे पहले तो आपका इन दोनों को आपस में जोडने के लिए pinning machine लगता है ये जो pin करता है ये stitching machine लगता है stitching के बाद आपका second process आता है back square करने का जिसमें आपका copy fold होके पीछे से पूरा square shape आता है जैसे के जिसमें copy दिखने को अच्छी लगती है और sale भी easily हो जाती है और third machine इसमें आता है आपका paper cutting paper cutting ने यहां यहां से cut करके आपका दो copy को त्यार करके finishing दे के final काम उसका होता final करने के बाद दो copy आपका त्यार हो गया उसको आपको pack करना है lamination वाला wrapping करना है तो उसके लिए आपका आता है shrink packing machine वो optional होता है वो आप ले भी सकते हो नहीं भी ले सकते हो वो आपकी मर्जी है main manufacturing process आता है वो तीन machine का ही आता है stitching, squaring and then cutting तो इन तीनों machine से आपका notebook finally त्यार हो जाता है तो इसमें आप कोई भी size का notebook बना सकते हो A4 का हो जैसे ये long register है A4 का ये single line है अंदर जैसे की भी आपको lining चाहिए हो A4 हो, short register हो diary हो, कुछ भी हो सबी के लिए ये basic machines है तो ये आपकी लगेंगी ही लगेंगी तो इसके इलावा आप कोई भी diary बनाना है notepad बनाना है कुछ भी इनमें बना सकते है तो चलिए अब देखते हैं कि इनमें आपका machines कैसे work करती है कैसे कैसे आपने उसमें काम करना है और इसमें आपको कितनी labor चाहिए होगए तो चलिए अभी video देखते है दोस्तो वीडियो में जो आप machine देख रहे हो यह fully automatic machine है इसमें आप सभी टाइप का बड़ा शोटा notebook register बना सकते हो ऐसे कि आपको manual machine चाहिए तो manual में भी आप काम शुरू कर सकते हो जो कि आपका कम budget में भी शुरू हो जाता है तो आज machines के बारे में discuss करेंगे कैसे कैसे machines work करती है क्या क्या उनका production capacity होता है और क्या उनमें profit margin होता है और क्यानीत है प्टत कर दो क्याओव दो क्या भी Pris र Which we झाल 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 तो दोस्तों नोटबुक को त्यार करने के बाद काम आता है उसको पैक करने का तो उसके लिए इस्तमाल होती है नोटबुक शरिंग पैकिंग मशीन इसमें आपने पांच-पांच-छेशे नोटबुक का सेट बनाके उपर लैमिनेशन चटा के रख देना है और इसने automatically shrink करके आपके notebook को wrap कर देना है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं आपने notebook को उसके बीच में lamination चड़ा के रखना है और इसने automatically आपको shrink wrap करते जाना है तो जिस वज़े से आपका notebook का कोभी moisture नहीं आता और notebook को जितने मर्जी देर आप stock में रख सकते हो तो इसका वीडियो आप देख सकते हों कितना आसान काम है ये तो दोस्तो ये था process notebook manufacturing करने का आपने देखा कितनी असानी से आप notebooks बना सकते हो दोस्तो ये जो setup आपने देखा अभी चार machine का जो set था ये आपको तकरीबन 6-6,5 लाग के अंदर मिल जाता है जिसमें आप सारी machine ले सकते हैं साथ में raw material भी ले सकते हैं और अपना काम असानी से कहीं भी शुरू कर सकते हैं ये सारा plant आपका single face light में भी चल जाता है और आपका automatic मर्लब लेना हो तो वो भी आपको मिल जाता है तो हमारे पास manual से लेके automatic तक कम से कम साथ model available है notebook के तो आपको जैसे का भी requirement हो आप वैसे किया हमें इन number पे contact करके बात कर सकते हो तो दोस्तों ये था आज की वीडियो में अगली वीडियो में हम आपको इसके profit margin के बारे में भी बताएंगे तो हमारे चैनल को subscribe करें और अगली वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को like और share ज़रूर करें धन्यवाद झाल